गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम व्याकरण चैप्टर नंबर थर्टी टू कहानी लेखन के बारे में पढ़ेंगे। इस आप मतलब इस चैप्टर में बहुत ही अत्यधिक कहानियाँ दे रखी हैं आप लोगों को, लेकिन आपके सिलेबस में बस उल्लू की सूझ है। इस कहानी में बताया गया है कि बिना सोचे जो लोग अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करते हैं, वे हमेशा ही पछताते हैं। यहाँ पर इस कहानी में यही बताया गया है। आइए देखते हैं। इस कहानी में एक जंगल होता है। जंगल में तालाब के किनारे एक कछुआ रहता है और उसी तालाब के किनारे एक पेड़ पर उल्लू भी रहता है। दोनों में घंटों दोस्ती चलती है, दोनों में घंटों बातें चलती हैं। तभी वहाँ पर एक बाघ आ जाता है। बाघ को देखकर उल्लू चिल्लाता है, भागो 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 दोस्तों, यहाँ से भागो। कछुआ भागता है पर अपनी धीमी चाल के कारण तालाब तक नहीं पहुँच पाता है। तभी बाघ एक लंबी छलांग लगाकर कछुए को पकड़ लेता है। जैसे ही वह उसको मुँह में पकड़ने के लिए मुँह में पकड़ता है, वैसे ही वह अपने अपने पत्थर का जो उसका कवच होता है, जो उसका रोल होता है, उसमें वह डूब जाता है और अपनी जान बचा लेता है। बार बार बाघ कोशिश करता है, लेकिन बार बार वह नाकाम हो जाता है। तभी उल्लू को एक आइडिया आता है। वह कहता है बाघ से कि भाई मैंने अक्सर सुना है कि कछुए को जब पानी में फेंक देते हैं तो जब उसके ऊपर का जो रोल, उसका जो कवर है, वह मुलायम और स्वादिष्ट हो जाता है। तो बाघ बहुत ही अकड़ में कहता है, तुम मुझे मत समझाओ, मैंने बहुत सारे कछुओं का शिकार करके उन्हें खाया है, मैं सब जानता हूँ। क्योंकि यहाँ पर उसने सोचा नहीं, अगर वह सोचता तो अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करता तो वह शायद उसे वो कछुआ खाने को मिल जाता, लेकिन उसने अपनी बुद्धि का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया। जैसे ही उसने कछुए को पानी में डाला, वह पानी के अंदर अंदर तैरते तैरते कहीं और चला गया और बाघ दावत के इंतज़ार में ही बाहर बैठा रहा, लेकिन कछुआ वहाँ नहीं आया। ऐसे ही उल्लू ने अपनी समझ से कछुए की जान बचाई, वैसे ही हम लोगों को अपनी दोस्ती के लिए हर किसी की मदद करनी चाहिए, कैसे भी हो, चाहे पैसों के मामले में हो, चाहे जान के मामले में, हमें हर किसी की मदद करनी चाहिए। Thank you class.